तीज़ जनवरी को कलपना सोरेन जब विधायकों की बैठक में पहुची थी को उन्होंने सबसे पहले चमपाई सोरेन के पैठ भू कर आशिरवाद लिया दूँ लेकिन देखिए कैसे 24 घंटे के भीतर कहानी बदल गए कलपना सोरेन जिनके पैठ छू कर सीएम बनने के लिए अशिरवाद ले रही थी वोही रेस पे सबसे आगे आगए चमपाई सोरेन जी को नेता चूना गया है जब कलपना के नाम पर मत भेद हुआ तो विधायकों ने चमपाई के नाम पर मोहर लगए आपके मन में सवाल होगा कि चमपाई का ही चुनाव क्यों किया गया दरसल जारखंड के टाइगर कहे जाने वाले चमपाई सोरेन जारखंड मुक्ती मोर्चा के अनुभवी नेता और उपाध्यक्ष है चमपाई को हेमन सोरेन का यस मैन भी कहा जाता है सराय केला सीट से विधायक चमपाई जारखंड सरकार में मंत्री भी है जारकंड के CM पत के लिए चमपई के नाम का अईलान होते ही उनके आवास पर जश्क शुरू हो गया था लेकिन जो बात चमपई सोरेन के प्रोफाइल में सबसे महत्वपूर है वो ये की चमपई शिपो सोरेन के बेहत करीबी माने जाते है महारक गुरू जी इनका आदर्श और उसी आदर्श को मांन के हम जार्कंड में हम शंगर्श और यहां का अस्मित का बंद बचाने के लिए हम शंगर्श करते हैं यहां का आदिवाशी का आवाज को कहीं से दबाया जाता है यह बर्सों से है आज से नहीं है तस्वीरे बुधवार रात करीब आठ बचे की है जब चम्पई सोरिन सरकार बनाने का दावा पेश करने के लिए तमाम विधायकों को बस में बिठा कर राजभवन रवाना हुए थे जारकट में सरकार बनाने के लिए बहुमत का आकड़ा 41 है और चम्पई सोरिन 47 विधायकों के समर्थन का दावा कर रहे है 43 विधायकों के समर्थन की चिट्थी राजजिपाल को सौपी जा चुकी है उसका इंतीजर में हम लोग है हमारा 47 है एक तरफ गड़बंधन के तमाम विधायकों को हैजराबाद की तरफ ले जाने के लिए राजजिपाल के सरकिट हाउस में बैटकर राजजिपाल के बुलावे का अंतजार कर रहे थी घड़ी की सुई टिक टिक करती हुई बढ़ रही थी और राजजिपाल के सरकिट हाउस में बैटकर गड़बंधन के नेताओं की धरकने भी तेज़ थी हर किसी को इतजार था राजजिपाल के बुलावे का बुलावा तो नहीं आया लेकिन गुरुवार शाम करीब साढ़े पांच बजे चमपई सोरें तमाम विधायकों को लेकर 24 घंटे के भीतर दोबारा राजभवन पहुँच गये चमपई सोरें बहुमत की गवाही के लिए पूरे 43 विधायकों को लेकर राजभवन पहुचे थे लेकिन सिर्फ चार विधायकों के साथ राजजिपाल से मिलने अंदर गए थे बहराने पर चमपई ने सिर्फ इतना कहा कि राजजिपाल ने सरकार गठन के लिए जल्द बुलाने की बात कही है हम लोग ने कहा कि काल हम लोग आठ सारे आठ वाज़ा हम लोग दिया है नया सरकार गठन करने के लिए दावा पेस किया है आरे भी 20-25 गंटा भी होगा इसको गठन करने के पड़िया है और हम किया जाए खबर मिली कि राज़िपाल ने विधायकों से काया है कि वो जार खंड में सरकार को लेकर कल यानी शुकरवार को फैसला लेंगे शाम के साड़े 6 बज रहे थे और दूसरे मोर्चे पर खबराई कि जो चार्टेट प्लेंट सुभा से विधायकों को हैदराबाद ले जाने के लिए इंतिजार कर रहा था उसमें सवार होने के लिए विधायक रवाना हो गए कर दो कर दो कर दो कर दो